गाइस, आज की इस वीडियो में हम किसी भी switch board की रिमोट से ऑन ऑफ होने वाली वायरिंग करना सीखेंगे। बड़ी सिंपल सी वायरिंग है, तो चलिए वायरिंग करना सीख लेते हैं। चलिए गाइस, सबसे पहले हम हमारे बोर्ड की नॉर्मल वायरिंग कर लेते हैं। वायरिंग करने के लिए सारे स्विचेस के नीचे वाले टर्मिनल्स को हमें कॉमन बना लेना है फेज वायर से। तो गाइस, स्विचेस की फेस वायरिंग हमारी हो गई है। अब हम होल्डर्स की फेस वायरिंग कर लेंगे। तो होल्डर्स की फेस वायरिंग करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, होल्डर में होते हैं दो टर्मिनल, एक फेस के लिए दूसरा न्यूट्रल के लिए। तो फेस वाले टर्मिनल पर हमें एक फेस वायर कनेक्ट करके यहाँ पर स्विचेस के ऊपर वाले टर्मिनल पर लेके आना है। सारे होल्डर्स में हमें इसी तरीके से वायर कनेक्ट करने हैं। तो गाइस, इतनी वायरिंग हमें इस तरीके से करनी है। फिर आपको कंट्रोलर के साथ वायरिंग करनी है। तो ये है हमारा कंट्रोलर और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके सर्किट डायग्राम दिया हुआ है इसी बोर्ड के लिए। आप यहाँ पर भी देख के आसानी से इस बोर्ड की वायरिंग कर सकते हैं। आपको ये अलग-अलग स्विचेस के हिसाब से, बोर्ड के हिसाब से मिल जाएंगे। आपको जितने भी स्विचेस कंट्रोल करने हैं उसी के हिसाब से आपको ये कंट्रोलर मिल जाएंगे। मैंने ये चार एलईडी को कंट्रोल करने वाला कंट्रोलर लिया है। आप इससे छः भी कर सकते हैं, आठ भी कर सकते हैं। सबके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेक करके अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हैं। मैं यहाँ पर एलईडी के कनेक्शन आपको करके दिखा रही हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आप एलईडीज़ को ही कंट्रोल कर सकते हैं। आप फ़ैन को कंट्रोल कर सकते हैं, सॉकेट को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर सॉकेट कंट्रोल हो गया तो आप जो भी उसमें प्लग इन करेंगे, जो भी चीज़, जैसे आपका टीवी है या फिर कुछ और आपने उसमें लगा रखा है, वो तो अपने आप कंट्रोल हो ही जाएगा। एक बात का आपको ख्याल रखना है, इसमें आपको हैवी लोड नहीं चलाना है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोलर में सिर्फ एक एम एम की वायर का यूज़ किया गया है। आप इस पर लाइट लोड ही रखिएगा।
तो चलिए अब हम इसके कनेक्शन करना सीख लेते हैं। अगर आपको इसी कंट्रोलर से सॉकेट के कनेक्शन सीखने हैं, फ़ैन के कनेक्शन सीखने हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर भी वीडियो लेकर आऊँगी। तो गाइस कनेक्शन समझने से पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं, दो ब्लैक कलर के वायर, एक रेड कलर का वायर, एक ग्रीन कलर का वायर, एक ब्लू कलर का वायर, एक वाइट कलर का वायर और एक येलो कलर का वायर यहाँ पर दिया गया है। तो गाइस इसमें से ये वायर है हमारे फेज़ और न्यूट्रल के लिए और ये वायर है हमारे स्विचेस को कंट्रोल करने के लिए। तो इसके कनेक्शन किस तरीके से करने हैं देख लेते हैं। तो गाइस सिंपली हमारा कंट्रोलर इस तरीके से है, हम इसे इस तरीके से पलट लेते हैं और जो हमारा ये येलो कलर का वायर है इसे हम इस स्विच के साथ कनेक्ट कर देते हैं। इस स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल पर हमें ये वायर कनेक्ट कर देना है। जो हमारा वाइट कलर का वायर है इसे हम इस स्विच के साथ कनेक्ट कर देते हैं और जो हमारा ब्लू कलर का वायर है इसे हम इस स्विच के साथ कनेक्ट कर देते हैं और ग्रीन कलर का वायर इस स्विच के साथ कनेक्ट कर देते हैं। इतने कनेक्शन हमारे हो गए हैं। अब हम इसमें मेन सप्लाई का जो फेस वायर आता है उसे हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पर। तो ये है हमारा मेन सप्लाई का फेस वायर और यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। तो मेन सप्लाई के लिए फेस वायर हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया। अब आपको यहाँ पर रेड कलर का वायर ले लेना है इस कंट्रोलर में से और इसे आप यहाँ पर कनेक्ट करेंगे इस स्विच के, यानी कि आखिरी वाले स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पर। तो गाइस इतनी वायरिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम न्यूट्रल वायरिंग कर लेते हैं। तो न्यूट्रल वायरिंग के लिए हमें क्या करना है, एक न्यूट्रल वायर जिस तरीके से हमारा यहाँ पर फेज वायर आया है इनकमिंग सप्लाई का, इसी तरीके से एक न्यूट्रल वायर इसमें जुड़ जाएगा और यहाँ से एक न्यूट्रल वायर निकल के हमारे होल्डर्स में कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारे बोर्ड की न्यूट्रल वायरिंग हो जाएगी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक न्यूट्रल वायर कनेक्ट कर लेना है, फिर हम आगे की वायरिंग कंटिन्यू करेंगे। इसी तरीके से हम एक न्यूट्रल वायर इस वायर पे भी कनेक्ट कर लेंगे। तो गाइस यहाँ पर हमने ये वायर कनेक्ट कर दिया है। अब हम जितना वायर हमें चाहिए उतना हम इसे कट करेंगे और होल्डर के दूसरे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे।
इसी तरीके से सारे होल्डर्स की हमें न्यूट्रल वायरिंग कर लेनी है। इस न्यूट्रल पॉइंट से इस न्यूट्रल पॉइंट को कनेक्ट करेंगे, इससे इसको, इससे इसको, इस तरीके से सारे होल्डर्स की न्यूट्रल वायरिंग हो जाएगी। तो गाइस न्यूट्रल वायरिंग भी हमारी हो गई है। अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो सारे होल्डर्स में हम बल्ब लगा लेते हैं। साथ ही आपको एक बात का ध्यान रखना है, मान लीजिए आपके ये दो स्विच इन्वर्टर पर हैं और दो ग्रिड पे हैं, तो आप इसकी इस तरीके से वायरिंग नहीं कर सकते। सिर्फ दो स्विच पे ही आपको वायरिंग करनी है, या तो आप इन्वर्टर वाले पे कर लीजिए या फिर आप ग्रिड वाले जो नॉर्मल सप्लाई होती है उस पे कर सकते हैं। अगर आपके बोर्ड में दोनों साइड की सप्लाई है, ग्रिड वाली भी है और इन्वर्टर वाली भी है, तो आप इसमें ये कंट्रोलर मत लगाइए क्योंकि आपका कंट्रोलर ख़राब हो जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर आप अच्छे से देख लीजिए वायर्स को। जो हमारा ब्लैक कलर का फर्स्ट वायर है वो जाएगा हमारे आउटपुट के लिए, जो हमारा ब्लैक कलर का सेकंड वायर है वो जाएगा हमारे इनपुट के लिए, और जो हमारा रेड कलर का वायर है वो जाएगा हमारे आउटपुट के लिए, और ये चारों वायर्स जाएंगे हमारे आउटपुट के लिए। इस कंट्रोलर में जो ये वाइट कलर का वायर दिया हुआ होता है इसे आपको बोर्ड से थोड़ा सा बाहर रखना होता है क्योंकि ये रिसीवर का काम करता है, यानी कि एंटीना का काम करता है। अब हम फर्स्ट वाले बल्ब को ऑन करके देखते हैं, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। इसी तरीके से हम अगर हमें फर्स्ट वाला बल्ब ऑफ करना है तो कर सकते हैं, सेकंड, थर्ड, फोर्थ वाला। अगर हमें सारे ऑन करने हैं एक साथ तो ऑन का जो बटन है इसे हम प्रेस करेंगे, सारे ऑन हो जाएंगे। अगर सारे एकदम से ऑफ करने हैं तो ऑफ भी कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। अगर हमें बीच से कोई बल्ब ऑन करना है, यानी कि हमें फोर्थ नंबर का करना है, तो यहाँ से कर सकते हैं, यहीं से हम ऑफ कर सकते हैं। थर्ड वाला कर सकते हैं, यहीं से हम ऑफ भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये कंट्रोलर वर्क करता है। आप इस बोर्ड को रिमोट से भी चला सकते हैं और मैनुअली भी आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आपने ये बल्ब मैनुअली ऑन कर रखे हैं और अब आप रिमोट के साथ इसे ऑन ऑफ करने की कोशिश करते हैं तो रिमोट वर्क नहीं करेगा। अगर आपको ये रिमोट के साथ ऑन ऑफ करने हैं तो आपको ये मैनुअली ऑपरेट नहीं करने हैं, सारे आपको ये बंद रखने पड़ेंगे, तब ये रिमोट वर्क करेगा। तो गाइज़ इस तरीके से आप किसी भी switch board के कंट्रोलर के साथ कनेक्शन कर सकते हैं घर पे ही। तो गाइज़ I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.